बहुत पुरानी बात नहीं बता रहे हैं, हम कोई सौ साल के नहीं हो गए हैं। गांव में हमने देखा, अपनी आंखों से देखी हुई बात बता रहे हैं। पंद्रह सोलह साल का लड़का, कम से कम पंद्रह सोलह साल का लड़का होगा, और उसको लोग स्कूल ले जा रहे हैं। तो चार पांच आदमी पकड़ के उसको कंधे पर उठा के ले जा रहा है। वो दांतों से काट रहा है, नाखूनों से नोच रहा है, चिल्ला रहा जैसे उसको बिल्कुल काले पानी की सजा दी जा रही है। और ऐसे महाराज कितनों को घायल करता हुआ वो लड़का पहुंचा स्कूल, पंद्रह सोलह साल का लड़का। तो उसके बाप ने कहा, महाराज ऐसे तो रुकेगा नहीं, बांध लो इसको यहाँ स्कूल में। क्या करो, इसको बांध लो। मास्टर बोला, भाई देखो बहुत उम्र बड़ी हो गई, अब स्कूल में इसको लाए हो पढ़ाने के लिए, कुछ मार पिटाई पड़ेगी तो झगड़ा मत करना, तुम जमींदार आदमी हो। तो वो बोला हाथ जोड़ के देहाती भाषा में, माँ साहब, माँ साहब माने मास्टर साहब, माँ साहब हाड़ हाड़ हमाए ओ सब तुम आओ। मतलब उसके कहने का ये था, हड्डी हड्डी हमको छोड़ देना, जिंदा रहा आवे बस इतना करना, बाकी आप सुधार के इसको आदमी बना दो। पंद्रह सोलह साल तक भी गांव में लोग खेलते कूदते रहते थे, स्कूल समझ में ही नहीं आता था। और <clears throat> school भी साधारण होते थे, सरकारी स्कूल, प्राइवेट स्कूलों की भरमार तो थी ही नहीं। और स्कूल में खिड़की होती थी, उनमें वो सीखचे नहीं होते थे, लोहे की छड़। तो जब टीका लगाने वाले डॉक्टर आते थे तो विद्यार्थी उनमें से कूद कूद करके भागते थे और उनको दौड़ दौड़ के पकड़ना होता था टीका लगवाने के लिए। और आप लोग कहेंगे वो पढ़े लिखे नहीं, ऐसे स्कूलों में पढ़कर भी लोग बड़े बड़े पढ़े लिखे पंडित बने, विद्वान बने, अधिकारी बने, ऑफिसर बने। अब तो कक्षा एक से भी नीचे कुछ कक्षाएं हैं, कौन कौन सी हमको तो पढ़ने का अवसर मिला नहीं, अच्छा हुआ। बाकी एक कक्षा से कक्षा एक में पहुंचने के लिए भी दो तीन वर्ष शायद प्रतीक्षा करनी पड़ती है। तब है चार साल।
लालयेत पंच वर्षाणी दस वर्षाणी ताड़येत। तो छोटे छोटे बच्चे खूब खेल खेलते थे। अब एक ही खेल याद है, क्रिकेट, और कुछ भी याद नहीं है। हम खेल के विरोधी नहीं हैं, पर क्रिकेट की जो बॉल होती है वो चमड़े की होती है। होती चमड़े की कि नहीं? अब वो चमड़ा कैसा होता जानते हैं? बैल के पुट्ठे का जो चमड़ा है, अब मरे हुए बैल का चमड़ा तो मिलता ही नहीं, क्योंकि मरने के पहले ही उनको अभागे लोग बेच देते हैं। और उस जीवित बैल के पुट्ठे का जो चमड़ा उतारा जाता है उसी की उसी से बॉल को मढ़ा जाता है, क्रिकेट की बॉल को। ये अलल टप्पू बात नहीं करें, प्रामाणिक बात कह रहे हैं। क्यों? बढ़िया बॉल उसी की बनती है, बैल के पुट्ठे के चमड़े की। और उस चमड़े को मुंह से लगाते, चूमते भी है ना गेंद को, और कैसा जीभ भी लगाते हैं, क्या क्या करते हैं,
थूक लगाते हैं, थूक लगाते हैं।
हैं? थूक लगाते तो बिना जीभ लगाए थूक थोड़ी लगेगी। कहा मंगल पांडे ने जो क्रांति की, वो कारतूस में गाय की चर्बी थी तो क्रांति हो गई। आज जानबूझकर हिंदुओं के बच्चे जीवित अवस्था में जिस बैल का चमड़ा उतारा गया है पुट्ठे का, उससे मड़ी हुई बॉल को अपने मुंह से चूम रहे हैं, उठा रहे हैं। क्या हो गया धर्म का? खाद्यान्न में मिश्रण आ रहा है, बुद्धि कहां से शुद्धि हो, शुद्ध हो? माता पिता के प्रति, गौ ब्राह्मण के प्रति सद्भाव कहां से आवे? बड़ी विचित्र स्थिति। तो छोटे छोटे बच्चे बहुत खेल खेलते थे, मिट्टी का खेल खेलते थे, जिसमें एड़ी घुसा दिया बालू में और ऐसे ऐसे ठोक करके उसको पक्का कर दिया, फिर धीरे से एड़ी के नीचे की रेत निकाल के और पैर पंजा निकाले, गुफा जैसी बन जाती, और सब बालक अपना अपना घर बना लेते। उसी में डंडी गाड़ के पत्ता लगा के झंडा लगा लेते, और फिर उसी में उनका रोटी पन्ना का खेल हो जाता। घर में बढ़िया भोजन करते हैं, लेकिन वहाँ बिरिया के पत्ता पूड़ी के रूप में, साग के रूप में खा के बड़े खुश होते, और जाने लग जाते तो सब खत्म करके चले जाते। गुल्ली डंडा का खेल, गुल्ली डंडा, गुल्ली डंडा का खेल अब दिखाई नहीं पड़ता। कचंटा का खेल, कांच की गोली खेलने का खेल, वो दिखाई नहीं पड़ता। ये बरसात के समय में लट्टू है, लट्टू होता है ना, रस्सी ऐसे करके फेंकते, लट्टू नचाने का खेल, चक्री चक्री चलाने का, चक्री नचाने का खेल, ये सब खेल खत्म हो गए।